अगर आपका पति किसी और को प्यार करने लगा है, किसी और के चक्कर में पड़ने लगा है और आप उसको वापस लेकर आना चाहती हैं, उस औरत से छुटकारा दिलाना चाहती हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, आज करेंगे इसी बारे में बात। शुरू करते हैं वीडियो। देखिए दोस्तों, अगर ऐसा है कि आपके पति का अफेयर कहीं और है जो आपको पता चल चुका है, आपको सबसे पहले जो करना है वो ये कि इस अफेयर का ढिंडोरा आप सब लोगों में ना पीटें, इस चीज को अपने तक ही रहने दें, क्योंकि जब तक ये चीज सिर्फ आप तक है, दूसरों को नहीं पता, तब तक आपका समवेयर कंट्रोल है आपके पति के ऊपर, क्योंकि वो डरेगा इस चीज को लेके कहीं आप किसी और को ना बता दें, तो उसको उस डर में रखना जरूरी है। अगर आपने ये चीज सबको बता दी तो आपके पति के दिल में जो डर है वो खत्म हो जाएगा और फिर उसको कंट्रोल करने की जो पावर है ना वो खत्म हो जाएगी आपकी। तो सबसे पहले तो यही करें कि उसकी बेइज्जती ना करें और उस चीज का ढिंडोरा ना पीटें। अब क्या करना है, दूसरी चीज जो आपको करनी है कि खुलकर बात कीजिए अपने पति से कि उसे आखिर चाहिए क्या। उसको शादी करनी है तो सामने से उसको ओपनली बोल दीजिए कि भाई शादी करो, जिससे करनी है उससे करो और मुझे डाइवोर्स दे दो सबसे पहले, क्योंकि बिना डाइवोर्स दिए दूसरी शादी नहीं हो सकती और बिना डाइवोर्स दिए अगर शादी की तो आप उसके ऊपर केस कर देंगे। इस चीज को ओपनली उससे बोलिए। साथ ही साथ कोशिश कीजिए कि उस लेडी से भी आप ओपनली फेस टू फेस बात करें, बिना गाली गलौज किए, बहुत स्ट्रांग वुमन बन के। कि अब देखिए ये मैं क्यों बोल रही हूँ, इससे क्या होगा, इस चीज को समझना जरूरी है। सबसे पहली चीज कि ज्यादातर जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होते हैं ना, उसमें लोग ऐसे ही प्यार करते हैं छुप छुप कर और ऐसे ही रहना चाहते हैं, क्योंकि इससे उनके मन की भी होती है और समाज में लोगों के आगे उनकी इज्जत भी बनी रहती है। यहाँ पर अगर आप अपने पति को डिवोर्स देने की बात करेंगी तो उसके लिए ये हो जाएगा जैसे उसकी इज्जत चली गई, क्योंकि अगर आपने डिवोर्स दिया तो लोगों को पता चल जाएगा उसका अफेयर है और वो इंसान ये चीज कभी नहीं चाहेगा, चाहे वो उस औरत को कितना भी प्यार करता हो, वो इज्जत नहीं खोना चाहता। तो यहाँ पर वो सहम जाएगा, डर जाएगा। दूसरी चीज देखिए, मैनी टाइम क्या होता है, जो ह्यूमन साइकोलॉजी है ना वो ऐसे काम करती है कि जब तक हमें रोका जाता है ना कुछ करने से, ये नहीं करना, ये नहीं करना, तब तक इंसान उतावला होता है, मैं ये करके दिखाऊंगा, करके दिखाऊंगा। लेकिन जैसे ही उस इंसान को फ्री कर दिया जाए कि जा और कर, वैसे ही वो इंसान सहम जाता है। जब करने की बारी आती है ना तो लोग डर जाते हैं। वही हो रहा है आपके पति के साथ में। अभी तक क्या है, उसने ये चीज सोची ही नहीं होगी कि आप उसको डिवोर्स दे देंगी इतना इजीली, इतना ओपनली। तो उसकी प्लानिंग क्या होगी कि वो उसको प्यार करता है, उसके साथ में रहेगा, वो तो आपको डिवोर्स भी दे देगा लेकिन आप नहीं मानने वाली हो, ये उसके दिमाग में चलता होगा। लेकिन जहां आप सामने से कहेंगी डिवोर्स की बात, वैसे ही जब उसको आप ओपन छोड़ देंगी कि जा अपने मन की कर, वैसे ही वो सहम जाएगा, तब उसको समझ में आएगा कि ये चीज़ें इतनी इजी नहीं है। डिवोर्स देना कितना मुश्किल है ये तभी वो समझ पाएगा जब आप सामने से उसको ऑफर करेंगी इस चीज़ के लिए, क्योंकि अभी वो समझ ही नहीं पा रहा है, अभी तो बस यही सोच रहा है कि आप नहीं मानेंगी। सो, इसलिए ज़रूरी है कि आप सामने से डिवोर्स के लिए बोलें। तीसरी चीज़ जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके समझना कि देखिए, बीइंग नो कि आपका पति आपको प्यार नहीं करता, चीट कर रहा है, किसी और के साथ में है, ऐसे में आपके लिए ज़रूरी है कि उसको छोड़ दें, लेकिन उसके बाद भी आप उसको छोड़ना नहीं चाहती, सुधारना चाहती हैं, वापस लेकर आना चाहती हैं। ये क्यों है? सिर्फ क्या इसलिए कि आप उसे प्यार करती हैं, वो आपका पति है? नहीं, रियलिटी एक्चुअल में ये है कि वो जो गृहस्थी है ना, आपकी बसाई हुई है, उस गृहस्थी को आपने सींचा है अपने प्यार से, टाइम से, लगाव से, पसीने से, मेहनत से, तो वो घर आपका है, वो गृहस्थी आपकी है, बच्चे आपके हैं, ससुराल आपका है, पति आपका है, वो आपका आधिपत्य है। और जैसे ही पति का अफेयर कहीं और है तो आपके दिमाग में ये नहीं आ रहा कि पति चला जा रहा है, आपके दिमाग में ये आ रहा है कि आपकी सालों की मेहनत, आपका जो अधिकार है वो आपसे छीन लिया गया है, और ये हर एक चीज के ऊपर है आपका अधिकार। वो अधिकार छीनना आपसे नहीं झिल रहा, इसीलिए आप उसे छोड़ना नहीं चाहती, क्योंकि आप अपना अधिकार नहीं छोड़ना चाहती। लेकिन इस जगह पर आप एक दूसरी चीज सोचना भूल जाती हैं कि वो जो चीज है, जो गृहस्थी है, वो सिर्फ और सिर्फ आपकी बसाई हुई नहीं है, आपके पति की भी बसाई हुई है। इसलिए जितना मुश्किल आपके लिए उस घर को छोड़ना है, उतना ही मुश्किल आपके पति के लिए भी उस घर को छोड़ना है। सो आपका पति ये तो कर सकता है, इनफैक्ट काफी सारे आदमी ये करते हैं कि वाइफ के साथ रहते हुए भी कहीं और अफेयर करेंगे, हो सकता है शादी भी कर लेते हैं, लेकिन उसको कहीं और, कहीं किसी और जगह पे रखते हैं, यानी कि दो शादी करके रखते हैं, आप तो रहेंगी रहेंगी, उससे भी कर लेगा। लेकिन कोई भी आदमी ये कभी नहीं करता कि अपनी एक पत्नी को डिवोर्स देकर उसकी जगह पे दूसरी शादी करके उसको लाकर खड़ा कर दे, ऐसा कोई भी आदमी नहीं करता, क्योंकि इससे क्या होगा, जो उसकी बसी बसाई गृहस्थी है वो बिखर जाएगी। आपके जाने का मतलब यह है कि उसका घर टूट गया, जो उसने इतने लंबे टाइम से प्यार से मोहब्बत से सींचा था, उसकी इज्जत चली गई, जो उसके बच्चों की नज़रों में थी, जो आस पड़ोस के लोगों के बीच में थी, जो उसके पेरेंट्स के बीच में थी।
वो ये कभी भी नहीं खोने देगा, वो कभी इस चीज़ को हाथ से नहीं जाने देगा, उसकी गृहस्थी, उसकी इज्जत और आप। सो, आपका पति किसी और के लिए कितना भी पागल क्यों ना हो, उससे शादी भी करना चाहता हो, लेकिन आपकी जगह पर नहीं रखना चाहेगा। वो शादी करके उसको अपनी दूसरी वाइफ बनाकर रखेगा और आपको भी अपने साथ रखेगा, और यही उसकी प्लानिंग है। लेकिन जैसे ही आप उसके आगे ये चीज़ क्लियर कर देंगी कि मैं ऐसे नहीं रह सकती और अब मैं ऐसे नहीं रहूंगी, मैं अब जा रही हूँ, आपके बच्चे आप संभालिए, मुझे डिवोर्स चाहिए। जैसे ही आप इतना ओपनली ये बात करेंगी और उसकी गर्लफ्रेंड से भी करेंगी, तो ये श्योर हो जाएगा कि आप सच में छोड़ना चाहती हैं। फिर वो वो चीज़ें सोच पाएगा जिसके बारे में नहीं सोच रहा था कि आपके जाने के बाद क्या होगा। वो इस चीज़ को समझ पाएगा कि उसकी गृहस्थी बिखरने वाली है, बिखरी हुई गृहस्थी को कैसे वो संभालेगा। फिर वो रियलिटी में आ पाएगा और उस टाइम आपकी वो पोजीशन होगी, पावर में आप होंगी, जहां पर जब वो आपको रोकता है, समझाता है, सॉरी बोलता है, तो आप ये कंडीशन हक से रख सकती हैं कि उस लड़की से कभी देखना नहीं है, बोलना नहीं है, मेरे लिए ऑनेस्ट रहो क्योंकि मैं तुम्हारे लिए ऑनेस्ट हूँ। फिर सिचुएशन आपके हाथ में है, आप जैसा चाहेंगी वैसे मोल्ड करेंगी, वैसी कंडीशन साथ में रखेंगी और उसको वो करना पड़ेगा। लेकिन लेडीज ज़्यादातर क्या करती हैं, रोना धोना मचाती हैं, पैरों में गिर जाएंगी, माफ़ी मांगेंगी या गाली गलौज करेंगी। इन सब चीज़ों से कुछ भी सुधरने वाला नहीं है, चीज़ें वैसे की वैसी ही रहती है, इनफैक्ट वर्स्ट हो जाती है। इन सब चक्करों में आपको अपनी वीकनेस नहीं दिखानी है। Be a strong women. So ये वो तरीका है जिसके थ्रू आप अपने पति को अपने पास रख सकती हैं, वापस लेकर आ सकती हैं और उस थर्ड लेडी को अपने रिश्ते में से निकाल सकती हैं।